नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपकी भोस्ट अंदोस जोतिका शर्मा और स्वागत है आप सबका ब्यूटी और हेल्फ टिप्स के एक नए एपिसोड में। आज मैं आपको कुछ ऐसी बाते बतानी जा रही हूँ जिससे आप अपनी तवचा को समझ पाएं। अपसर ऐसा होता है कि हम बाजार में मिलने वारे गलत रेडिमेट प्रड़क्स यूज कर लेते हैं क्योंकि हम अपनी तवचा को नहीं समझते हूँ। हाला कि जो टिप्स में आपको बताती हूँ उसमें नाचरल प्रड़क्स ही रूज होते हैं। पर फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी तवचा को समझ कर ही उन प्रड़क्स को यूज करना चाहिए। जैसे कि दूद। दूद एक बहुत ही अच्छा प्रड़क्ट है ड्राइ स्किन यानि कि सूखी तवचा के लिए। क्योंकि दूद में फैक्ट शामिल है। और अगर यही दूद कोई ओईली स्किन पर अस्तिमाल करें तो क्या हो। यह आपकी तवचा को और भी ओईली बना दें। स्किन पर लगा दो किपना तो यह स्किन को और भी जाद ड्राय बना देगा तो कि यह नाच्रल मॉष्टर को भी तूर कर दें। आप जिनकी तवचा नॉर्मल होती है। वह नीमू के रस को थोड़े मात्रा में पानी में मिला कर लगा सकते है। अब बात करते हम हनी यानि के शेहद की शेहद एक बहुत ही अच्छा मॉश्चुलाइजर है हर तरके तबचाते लिए सो दोस्तों मेरे इन टिप्स को ज़रूर इस्तिमाल कीजिए और अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में या तो फिर मेरे द्वारा मुझे भेज़ दीचे मेरे वीडियोज देखते रहे और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूली तब तक स्वस्त रहें खुश रहें और हाँ अगर मेरे वीडियोज अच्छे लगे तो अपनी दोस्तों में ज़रूर शेयर